कर रहे हैं हमने किया किसी को नहीं बक्षा और किसी को महीं हम छोड़ेंगे नहीं वो इसमें मैं सिर्फ कहना चाहता हूं कि जो भी लोग इसमें आग लगाने की कोशिश कर रहे हैं आग ना लगाए ये कोई मजभ की बात नहीं है सिर्फ गलत पहिमी जो हुई इस कारण इनकी हत्या होगी लेकिन इसके बावजुद हम किसी को भी छोड़ने वाले नहीं कुछ लोग इसमें आग लगाने की कोशिश कर रहे है ये कोई हिंदू-मुसलिम या कोई ऐसी सांप्रदाइकत इसमें नहीं है ये हमला जो हुआ है सांप्रदाइकत इसमें है नहीं ये दुरुभाग्य की बात है गलत पहिमी की सिकार हुए है जो बहुत ही निंदनी अबाव है पोलिस क्या कर रही है, सरकार क्या कर रही है, किया ना कर रहे है हमने किया, किसी को नहीं बख्षा और किसी को भी हम छोड़ेंगे नहीं वो इसमें मैं सिर्फ कहना चाहता हूँ कि जो भी लोग इसमें आग लगाने की कोशिश कर रहे आग ना लगाए ये कोई मजब की बात नहीं है सिर्फ गलत पहिमी जो हुई इस कारण इनकी हत्या होगी लेकिन इसके बावजुद हम किसी को भी छोड़ने वाले नहीं एक तो मैने जैसे पहले कहां कि ये जो इलाका है आने जाने के लिए बहुत ही कठिन है बहुत ही कठिन जिसे मराठी में कहते हैं दुरगम एरिया दुरगम मतलब आने जाने के लिए बहुत ही कठिन ही होती है और वहाँ जाना भी हो तो दादरा नगर हविल से आना पड़ता है उस रात जिस वक्त ये घटना हुई ये जो सादू थे वो जाना चाहते थे गुजरात उनको रोका गया दादरा नगर हविल और दुसरी दिन सुबह मार्श सरकर के साथ कोई सला मश्वरा करके इनके बारे में नेड़े हो सकता था लेकिन हुआ नहीं दुरभागी की पात है लेकिन मैं आपको वचन देता हूँ इसमें कोई भी सांप्रदाइक बाप है ने सो से भी जारा लोगों को हमने गिरफतार किया है जिनको 30 एप्रिल तक पोलिस कस्टेडी मिली है पोलिस की हिरासत में है इसमें पाच जो इनके मुख्या थे वो भी आज कस्टेडी में है और सो देर सो जितने भी हो जो भी लोग इसमें शामिल होने की संभावना है उनकी तलास जारी है और फिर से मैं एक बार कहता हूँ कि जो भी लोग इसमें गलत फहिमी फाइलाने की कोशिश करेंगे कुरुपा करकर ऐसा मत करे मेरी बात आमित शाहज़ेशें भी हुई है सुबह उनका फोन था कल योगी जी का भी फोन था और उनको भी मैंने सारी बात समझाई है आमित भाई ने भी उनको भी पता है कि यहां कोई आगल बगल में ऐसी कोई दूसरे सांप्रदा या मजब के लोग रहते नहीं है